हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम देखेंगे जुरासिंग वर्ट का लेकिस पार्ट, जहां ये प्री हिस्टोरिक एनिमल्स इंसानों के बीच आ गए हैं, और इसे इन दोनों के सर्वाइवल पर एक सवाल कड़ा हो गया है, तो चलिए शुरू करते हैं, तो मूवी के शुरू में हम एक शिप को देखते हैं, जो एलास्ता के समुद में फीशिंग कर रहा था, लेकिन अचानक एक बड़ा सा क्रोपो टाइवल पर अटाइप कर देता है, और इससे उनका शिप डूप जाता है, एक न्यूज रिपोर्ट से पता चलता है, कि जुरासित पाकपाली घटना के पास से ये टाइनसौर इंसानों के बीच आ गए है, और इससे सिट्रेशन बहुत क्रिटिकल हो गई, त्यूकि ये दोनों एक दूसरे के साथ रहने के लिए नहीं बने है, इन सब से एक और प्रोग्रम खड़ी हो गई है, और वो है टाइनसौर्स की ब्लैक मार्किट, जहा कि इन्हें अपने बेनिफिट्स के लिए यूज कर सके, आगे हम एक लेटी क्लेयर को देखते हैं, जो डाइनसौर्स की प्रोटेक्शन के लिए काम करती है, और आज वो एक इलीगल प्रेटिंग सेंटर से एक डाइनसौर को चुडाने आए है, तब हम इसमें तुम्हारा स नहीं दे सकते हैं, यहीं दूसी तरफ हम क्लेयर के बॉइफ्रेंड ओवन को देखते हैं, जो कुद भी स्ट्रे डाइनसौर्स को एक सेव जगा पहुचाने का काम करता है, और जो रासी पाक का ट्रेनर होने के कारण उसे अपने काम में बहुत महारत हासिल है, लेकिन वो न करने के बाब सूथ कभी कभी चुपकर टाउन में चली जाती है, ताकि अपने अकेले पन को दूर कर सके, क्लेयर उसे समझाती है, कि तुम्हारा पाहर जाना बहुत खतरनाक है, लेकिन मैसी को यह सब एक जेल की तरह लगता था, और वो अपनी लाइफ एक नॉर्मल नड़ ब्लू को देखते हैं, जो अपनी बेटी के साथ पास ही के एक जंगल में रहती है, और उसे सर्वाइब करने का तरीका सिखा रही है, आगी का सिंट टेकसस के एक फार्म का है, जहां एक लड़का एक बड़े से बग को देखता है, और इससे पहले कि वो को समझ भाएं, हज नारो बग्स उनके फार्म पर अटैप कर देते हैं, वो और उसकी बहन बचने के लिए एक शेट में आ जाते हैं, लेकिन देखते हैं कि एक बग उनके पीछे अंदर आ गया है, और वो लड़का एक पकिट से उसे पकड़ लेता है, एली नाम की एक साइंटिसिस मैटर को इ चुरासिक पाक में उसके साथ काम कर चुका था, और एक टाइम पर वो एली को बहुत पसंद करता था, एली उसे वो पकड़ा हुआ बग दिखाती है, और कहती है कि मैं बायर सिन में जाकर इसकी चांच करना चाहती हूँ, ताकि वहां के सैंपल को इस बग से मैच कर सकूँ और प्रूफ कर सकूँ कि ये सब बायर सिन का ही काम है, एलन को ये थोड़ा खतनाक लगता है, लेकिन एली उसे बताती है कि उनका दोस्त यान इस वक बायर सिन के साथ है, और वो इसमें हमारी मदद करने वाला है, फिर यान उनके लिए एक प्लेइन अरेंज करता है, और व वो तुरंद ये बात आकर क्लेयर को बताता है, तब इपलो अपने बच्चे को टूंडते वे उनके कैविन तक आ जाती है, और वेन उससे प्रोमिस करता है कि वो उसे टूंड कर वापस ले आएगा, क्लेयर अपने पराने दोस्त प्रैंक को फोन करती है, जोब C.I.A. की ड कर सकता है, इधर एलेन और एली बायसीं तक बहुँच जाते हैं, जहां उनकी मुलाकात रेमजी नाम के कोडिनेटर से होती है, और वो हेलिकॉप्टर से उन्हें फैसिलीटी की और ले जाता है, जो पहाडों के बीचे गाने जंदल में बनी है, आगे वो कंपनी के मालिक ल उन्हें बोन करता है, कि लुइस बग्स के तुरू कुछ बड़ा प्लैन कर रहा है, और चुक्के से उन्हें अपना एक्सेस कार्ट देता है, ताकि वो लैब में जाकर बग्स का एक सेंपल निकाल सके, यहीं लुइस अपने एक साइंटिस हैंडरी से मिलता है, जिसने इन इसके डियाने को उल्दर किया है, लेकिन वो अपनी गलती को सुधारना चाहता है, वरना बग्स पूरी फूट सप्लाई को नश्ट कर देंगे, तब लुइस उसे समझाता है, कि बग्स तो बस एक साइट प्रोजेक्ट है, और हमें तो अपनी डियाने टेथनिक पर काम करन कियाने आई है, और वो डेला कोपक है, यही हम उनके पाइलेट काएला को देखते हैं, जो डीया कोट से मैसी के बारे में पूछते है, लेकिन वो उसे काम और Thank Yaanns और वो उन्हें सीटी में बनी एक ब्लैक मार्केट में लेहता है जहां डाइनोस की इलिगल ठ्रेडिंग होती है यहीं क्लियर की मुलाकत काइला से होती है जो फुद भी एक अमेरिकन ही है और यहीं सोच का क्लियर उससे मैसी के बारे में पूछती है लेकिन काइला कहती है कि वो इस चक्तर में बिल्कुल नहीं बढ़ना चाहती तब ही वो लोग डेला कोट को आते वे देखते हैं जो सेंटोस के साथ एक और डिल कर रहा है लेकिन अचानक सीय यह उस पर अटैक कर देती है इससे वह भगदर से को डाइनसौर अजाद हो जाते है और डेला कोट उनके के पीछे लगी हुई है लेकिन सेंटोस अपनी ट्रेंड की हुए डाइनसौर्स को उसके पीछे लगा देती है और तब हम देखते हैं कि काईला वहां उसकी मदद करने आई है और उसे अपने साथ एयरपोर्ट की और ले जाती है लेकिन सेंटोस लेसर से उसे भी माप कर द करते हैं ओवन कैला से पूछता है कि आखिर तुम हमारी मदद क्यों कर रही हो और तब वो बताती है कि मैसी को यहां उसके प्लेइन में ही लाया गया था और रभ वो अपनी गलती सुधारना चाहती है उधर मैसी और डाइनसौर बें बायसीन तक पहुच जाते हैं और मैसी हैंडरी से पूछती है कि आखिर हमें यहां क्यों लाया गया है तब हैंडरी उसे बताता है कि ब्लू में हमने एक मोनिटर लीजर ता डीने डाला था जिससे उसने बिना पार्टनर के भी एक बेबी कंसीब कर लिया और इसलिए यह दिखने में बिल्कुल ब्लू के जैसी है फिर वो उसे उसकी मौन शार्लेट के बारे में बताता है जो खुद में यहां एक साइंटेस्ट रह चुकी है और इसी डीने टेक्निक के मदब से उसने मैसी को भी जनम दिया है एंडरी उनके डीने को स्टुड़ी करना चाहता है ताकि आने वाली जनरेशन को पैतर बना सक और इसी से वो एक ऐसा पैतोजन बनाएगा जिससे वो इन बग्स के जुन को खदम कर सकता है यही दूसी तरफ वो मैलन और एली को देखते हैं जो चुपकर बग बली लेब में आप पहुचे हैं और एक बग्स से उसका टीने सेंपल लेने में काम्याब हो जाते हैं उधर म और एली पर अटैक करने लगते हैं वो दोनों किसी तरह बचते हुए वहाँ से बाहराते हैं जहां उन्हें सामने मैसी नजर आती है और वो उसे भी अपने साथ चलने को कहते हैं काईला भी ओवन और क्लेर को लेकर मार पहुच जाती है लेकिन तब ही एक उनने वाला डाइ मिलते हैं लेकिन पता चलता है कि वो दोन का साथ देना चाहता है और यह वाली ख़ड़ भी उसी नहीं आन को दी थी वह उन्हें पूर्ट में बटाका एरपोर्ट तक जाने को कहता है और बताता है कि वहां एक प्लेन तुमारा वीटता रहा है आगे हम प्लेयर को देखते ह जिसका सामने एक बड़े से डाइनसौर से होता है वो उससे बचने के लिए खुद को पानी में चुपा लेती है और उसके जाती विपायस इन फैसिलिटी के और निकल पड़ती है ओवन और काइला भी क्रैश से बच निकलते हैं लेकिन देखते हैं कि उनके सामने एक डाइनस और उने मानने के बहुत कोशिश करता है लेकिन वो किसी तरह बचते हुए लिप से नीचे चले जाते हैं उदर लुइस को पता चलता है कि यान नहीं एलेन और एली को स्पक्स लैब में बेजा था और रभ वो दोनों मैसी को लेकर भाग रहे हैं यह देखकर वो उनके लेकिन वो एक गाड़ी देखकर यान को जंगल की और बेच देता है जहां से वो एलेन और उसके दोस्तों के मदद कर सकता है उदर माइन में उन तीनों का सामना कोई डाइनसोर से होता है लेकिन वो देखते हैं कि बाहर जाने का गेट तो लोग पढ़ा हुआ है तब ही उन और कैला वहां आकर उसे बचा लेते हैं उतर लुइस उन बग्स को नश्ट करने जाता है ताकि उसके खिलाब कोई सबूत न रहे और वो लोग उस लैब में आग लगा देते हैं लेकिन पता चलता है कि वो बग्स लैब को तोड़कर भाग निकले हैं और उससे जंगल और शुरू हो जाती है बग्स की कारण यान की जीप एक खाई में जा गिरती है जहां उनकी मुलाकात ओवन और उसके दोस्तों से होती है ओवन और क्लेर मैसी को देखकर बहुत खुश होते हैं और वो प्लैन बनाते हैं कि हमें चल्दी से इस आउट पोस्ट के अंदर जाना हो जागेंटोसूरस में उनका पीचा छोड़ने को बिलकुर तयार नहीं था लेकिन तब ही यान उसका ध्यान अपनी और खीचता है और एक जलते हुए बग को उसके मूं में डाल देता है और इसको फायदा उठाकर वो सब अंदर चले जाते हैं उन्हें लगता है कि यहां श जवा खाली करानी पड़ती है इधर काईला सब को बताती है कि फैसिलीटी की छट पर एक हैलिकॉप्टर खड़ा हुआ है लेकिन उससे पहले एक्स्टापावर की जरूरत है और उसके लिए में प्रैमरी सिस्टम को बंद करना होगा और क्लेर कहती है कि यह कम मैं और एली क करने जाएंगे तब मैंसी उने ब्लू के बेबी की याद दिलाती है और इस काम के जिम्मेदारी ओवन उठाता है क्योंकि उसने ब्लू से इसका प्रॉमिस किया था काईला भी हेलिकॉप्टर को रेडी करने चली जाती है और कहती है कि मैं तुम्हें बिल्दिंग के में कम मिलूंगी आके हम लूइस को देखते हैं जो है पर लूप से बागने की कोशिश कर रहा है लेकिन तब इक लिए प्राइमरी सिस्टम को शट डाउन कर देती है और इससे उसका पोट रूप जाता है लेकिन देखता है कि सामने से कुछ डाइनसोर्स आ रहे हैं और वो सब ग है कि मैसी के डियाने से हम उन दक्स को लोग सकते हैं और मैसी भी कुछ सोच कर इसके लिए तयार हो जाती है पिर उने काईला का मैसीज मिलता है जो उन सभी को बाहर बुला रही है लेकिन वो देखते हैं कि वहां तो अर्द्रम तैनसोर्स फैले हुए हैं तब ही वो पहले उसकी लड़ाई एक टी-्रेक्स से हो जाती है यह सब भी उनकी लड़ाई का फायदा उठाते हैं और काईला उनको लेकर फैसिलेटी से बाहर निकल जाती है जाते हुए वह देखते हैं कि वहां एक और डैनसोरा पहुचा है और टी-्रेक्स और उसने मिलकर जाइग अगे हम उन सभी को बेस पर देखते हैं चाहां मेडिकल टीम सुनकी देखबाल कर रही है एक न्यूज रिपोर्टर में बताती है कि बायसीन कंपनी अप पंध हो चुकी है और डोक्टर हैंडरी ने भी अपना पैसोजन बना लिया है जो दीरे दीरे उन बक्स को खतम कर दे है उतर ओवन ब्लू को उसका बेबी वापस करता है जिसे देखकर वो बहुत खुश होती है और रहां कोई आखों में ओवन को थैंक्स पोज़ती है एंड सीन में हम देखते हैं कि डाइनसोर्स ने भी इस नहीं चेंज को एकसेप्ट कर लिया है और इसी के साथ हमारी ये पसंद आई हो तो प्लीज हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना बोले थैंक्यू